दोस्तों नमस्कार, Newsclick के कार्यक्रम खोज खबर में आपका स्वागत है। हमारे दौर के अहम पत्रकार रवीश कुमार ने हाल ही में रमन मैग्सेसे पुरस्कार को लेते हुए एक अहम बात कही। उन्होंने कहा, सभी लड़ाइयां जीतने के लिए नहीं लड़ी जाती, वे इसलिए भी लड़ी जाती हैं ताकि दुनिया को पता चल सके कि युद्ध क्षेत्र, बैटलफील्ड में कुछ लोग लड़ाई लड़ रहे थे। बिल्कुल सही, बस एक लाइन इसमें जोड़ते हुए हम आगे बढ़ते हैं कि लोकतंत्र को बचाने के लिए तमाम छोटी बड़ी लड़ाइयां जीतने के हौसले से ही लड़ी जा रही हैं, लड़ी जानी चाहिए। जैसा कि क्रांतिकारी युवा कवि पाश ने कहा था, हम लड़ेंगे साथी, हम लड़ेंगे कि लड़े बगैर कुछ नहीं मिलता, हम लड़ेंगे कि अब तक लड़े क्यों नहीं, हम लड़ेंगे। अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाइए, ध्यान से देखिएगा तो दिखाई देगा कि हमारे आसपास छोटी बड़ी अनगिनत लड़ाइयां लड़ी जा रही हैं। इसमें शामिल हैं लोग उदास मौसम के खिलाफ, जुल्म के खिलाफ, लोकतंत्र का गला घोटने के षड्यंत्रों के खिलाफ, इसमें प्रतिवाद करने वाले, सच को सामने रखने वाले नए-नए तौर तरीके भी खोज रहे हैं अपनी बात को कहने का। अब देखिए देश की वित्त मंत्री, जी हाँ, हम बात कर रहे हैं निर्मला सीतारमन की। उन्होंने देश को डुबोने वाली मंदी से बचने के लिए जो सारा ठीकरा है मंदी का, बेरोजगारी का, कारों के ना बिकने का, सबका ठीकरा उन्होंने देश की युवा जनता, युवा ब्रिगेड के ऊपर फोड़ दिया। इस मंदी, अर्थव्यवस्था के बैठने, सबकी वजह जो खोज निकाली हमारी वित्त मंत्री ने, उन्होंने निकाला कि इसकी वजह है मिलेनियल्स, यानी वह युवा तबका जो इस सदी में वयस्क हो रहा है या हो चुका है, क्योंकि वह अब गाड़ी घोड़ा खरीदने के बजाय Uber Ola करके संतोष कर रहा है। उनका कहना है कि अब यह जो युवा तबका है यह ईएमआई नहीं देना चाहता, यानी वह बेहद नकारा है, प्रोडक्शन में हेल्प नहीं कर रहा है। अब ऐसा कहते समय वह भूल गई कि इस देश के प्रधानमंत्री, उनकी पार्टी के नेता Narendra Modi ने कुछ ही समय पहले इस देश को यह ज्ञान देकर उपकृत किया था कि पकौड़े बेचने के अलावा Uber और Ola से भी युवाओं को तगड़ा रोजगार मिल रहा है। यहाँ हम वित्त मंत्री या किसी भी नेता के आईक्यू लेवल या इकोनॉमी के बारे में जो सोच समझ है उसकी बात नहीं कर रहे, क्योंकि जब देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi ही अपने प्रिय विकास को बिसराकर गाय और ओम के करंट में डूब गए हैं। वह बता रहे हैं कि कुछ लोगों को गाय और ओम बस नाम भर से करंट लग जाता है, तो वित्त मंत्री क्या करें? वित्त मंत्री को भी तो मंदी की वैतरणी को पार करने के लिए मिलेनियल्स की पूंछ का ही सहारा मिलेगा। वही कोशिश उन्होंने की। अब देखिए कि इसके खिलाफ जो लड़ाई लड़ी जा रही है, जिस तरह से लड़ाई लड़ी गई सोशल मीडिया, ट्विटर पर, वह भी कम क्रिएटिव नहीं थी और इसमें जो युवा ब्रिगेड है उसने जमकर बैटिंग की। उसने जिस तरह से ट्वीट किया, जिस तरह से बताया कि वह गोबर खरीदने को तैयार नहीं है इसलिए मंदी आ गई, वह एरोप्लेन पर यात्रा इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि वो मोबाइल पर गेम खेल रहा है। यानी जो सटायर है, जो व्यंग है, उसका सहारा लेकर पूरी जो मंदी के इर्द गिर्द बहसबाजी सरकार करना चाह रही थी, जो भुलावा करना चाह रही थी, उसे युवाओं ने निपटा डाला। ट्विटर पे ट्रेंड किया हैशटैग BoycottMillennials. इस हैशटैग का ट्रेंड करना अपने आप में बताता है कि हमारे देश के युवाओं में चाहे जितनी भी बेरोजगारी हो, क्रिएटिविटी की कमी नहीं है। और यहाँ पर तो उनकी क्रिएटिविटी में चार चांद लग गए, पंख लग गए। उन्होंने तमाम चीज़ों को एक साथ जोड़ा। अर्थव्यवस्था में जिस तरह से भीषण मंदी है और मोदी सरकार हर मोर्चे पर जिस तरह से नाकाम है, इसको इतने बढ़िया ढंग से सबके सामने रखा, सोशल मीडिया पे सामने रखा कि एक तरह से निर्मला सीतारमन का यह बयान सरकार का पर्दाफाश करने के लिए उनके पास एक औजार बन गया। देश के दो युवा आईएएस अधिकारियों ने नौकरी से यह कहकर इस्तीफा दिया कि लोकतंत्र का जो बुनियादी ढांचा है वह खतरे में है और वे इस नौकरी में रहते हुए इसे बचाने के लिए कुछ भी कर पाने में असमर्थ हैं। कर्नाटक कैडर के 2009 बैच के आईएएस अधिकारी एस शशिकांत सेंथिल ने यह कहकर अपने पोस्ट से रिजाइन किया कि बतौर सिविल सर्वेंट उनके लिए बना रहना अनएथिकल है। क्यों? क्योंकि जिस तरह से जो हमारी विविध लोकतंत्र की व्यवस्था है, उसका जो बुनियादी ढांचा है, उसके साथ छेड़खानी हो रही है। उन्होंने लिखा, When the fundamental building blocks of our diverse democracy are being compromised, it is unethical to serve as civil servant. In IAS officer Shashikant की भाजपा के साथ जो नाराजगी है ये छिपी हुई नहीं है। वे जिस इलाके में पोस्टेड थे वहां पर लंबे समय से भाजपा कोशिश कर रही थी कि सांप्रदायिक ध्रुवीकरण किया जाए और वहां पर शशिकांत एक रोड़ा बने हुए थे। कुछ तो जरूरी हुआ होगा कि मामला यहां तक पहुंचा कि उन्होंने खुलकर कहा कि डेमोक्रेसी खतरे में है। और देखिए, इस पर पूर्व केंद्रीय मंत्री और भाजपा के जो नेता हैं अनंत कुमार हेगड़े, उनका जो बयान आया, उन्होंने एक ट्वीटर पर अपना वीडियो भी जारी किया और उसमें साफ-साफ कहा कि ये जो आईएएस ऑफिसर हैं यह देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं और उन्हें पाकिस्तान भेज दिया जाना चाहिए। यानी पाकिस्तान भेजे जाने वालों की लिस्ट बढ़ती जा रही है। इससे पहले कन्नन गोपीनाथन, जो 2012 के बैच के आईएएस अधिकारी थे, केरल से थे, उन्होंने भी जम्मू कश्मीर में जिस तरह से लोकतंत्र की हत्या हुई, जिस तरह से उसे पूरा का पूरा पुलिस प्रशासन मिलिट्री के हाथ सौंप दिया गया, इसके विरोध में उन्होंने इस्तीफा दिया था। हमने इस मुद्दे पर कई आईएएस अधिकारियों से बातचीत की, उनसे हम मिले। उन्होंने सीधे-सीधे बोला कि ये जो बेचैनी है, जिस तरह से भाजपा और मोदी सरकार पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को बदल रही है, प्रशासकीय ढांचे में तब्दीली ला रही है और कानून और संविधान के हिसाब से काम करने की इजाज़त नहीं दे रही है, इसने एक गहरा असंतोष पैदा किया है। यह असंतोष किस तरफ ले जाएगा, यह तो अभी देखना बाकी है। दोस्तों, कश्मीर में जो खौफनाक दौर चल रहा है, जिस तरह से दमन हो रहा है, आवाज़ को दबाया जा रहा है, सही रिपोर्टिंग को दबाया जा रहा है, इसका विरोध अब पत्रकार कर रहे हैं। अंग्रेजी अखबार टेलीग्राफ में मुजफ्फर रैना की एक मार्मिक स्टोरी प्रकाशित हुई है, जिसे पढ़ा जाना चाहिए। इसमें वह खुद बताते हैं कि किस तरह से जो पत्रकार हैं उन पर पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस लाठियां बरसा रहे हैं, उन्हें डराने और धमकाने का काम कर रहे हैं। इस रिपोर्ट में पत्रकार शाहिद खान ने अपनी नंगी पीठ पर पुलिस की जो लाठियां हैं, उनके जो निशान हैं, उसके साथ फोटो खिंचवाने का साहस किया है। यह फोटो विचलित करती है। इसी रिपोर्ट में चंडीगढ़ से निकलने वाले अखबार ट्रिब्यून के जो संवाददाता हैं रिफात मोहिद्दीन, उनका भी बयान है। वह बयान कम से कम यह बताता है कि किस तरह से महिला पत्रकार कितनी मुश्किलों में काम कर रहे हैं। इसमें वह बताती हैं कि किस तरह से पुलिस वालों ने उनकी कार को घेर लिया और लगातार उनकी कार पर लाठियां बरसाते रहे। लेकिन साहस की बात है कि ये तमाम पत्रकार अभी भी कश्मीर में डटे हुए हैं। वहां से रिपोर्टिंग करने का उनका जज्बा, उनकी हिम्मत कम नहीं हुई है। यह एक बड़ी लड़ाई का हिस्सा है। एक ज़रूरी खबर जिस पर हमारा और आपका ध्यान जाना और हमारा और आपका साथ आकर इन अफवाहों को फैलाने वाले नेटवर्क को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। एक बार फिर पूरे देश में बच्चा चोरी की अफवाहें फैल रही हैं।
हम देख रहे हैं इन अफवाहों की वजह से सड़क पर खून बह रहा है। अभी खबर मिली है कि किस तरह से Asansol में, पश्चिम बंगाल के Asansol में एक मासूम व्यक्ति को पीट पीट कर मार डाला, क्योंकि उस इलाके में व्हाट्सएप पर यह खबर चल रही थी, यह अफवाह चलाई जा रही थी कि बच्चा चोरी वाला समूह घूम रहा है। Mob Lynching का जो पूरा का पूरा ट्रेंड देश में है, उसकी वजह कभी गाय हो जाती है और कभी बच्चा चोरी की अफवाह। दोनों ही झूठ है, सौ फीसदी झूठ है, लेकिन इस पर पुलिस प्रशासन और सरकार कोई काम करते हुए, कोई बयान देते हुए दिखाई नहीं देती। हमारे ही सहयोगी ने बताया कि दिल्ली के ही एक स्कूल में, एक प्राइवेट स्कूल में जिसका बड़ा नाम है, वहां पर यह घोषणा की गई कि बच्चा चोरी हो रहा है, इस तरह के ग्रुप्स घूम रहे हैं, और उसके बाद पूरे परिवार जिनके बच्चे वहां पढ़ते थे उनके इलाकों में अलग ढंग का एक खौफ तारी हो गया, एक डर बैठ गया। ये कौन लोग हैं जो व्हाट्सएप से लेकर तमाम जगहों पर बच्चा चोरी की ये अफवाहें फैला रहे हैं? इसके बारे में सरकार क्यों नहीं बात करती? इसके बारे में जो मंत्री हैं वो क्यों नहीं बात करते? ये जो पूरा झूठ और अफवाह का नेटवर्क फैलाया जा रहा है, एक अलग ढंग का डर का एक साइकी पैदा की जा रही है कि भीड़ अपने आप ही किसी भी गरीब को, किसी भी बेसहारा को, सड़क पर सोने वाले व्यक्ति को, मानसिक रूप से विकलांग व्यक्ति को, महिलाओं को बच्चा चोर समझकर मार डाल रही है। प्रधानमंत्री को गाय की चिंता होती है, प्रधानमंत्री को OM की चिंता होती है, लेकिन प्रधानमंत्री को बच्चा चोरी के नाम पर मारे जाने वाले लोगों की चिंता नहीं होती है। इस बारे में हमने देखा कि Alt News जो एक वेबसाइट है, जो Fake News का कम से कम बहुत ही मजबूती से पर्दाफाश करती है, Alt News ने, जिसको Pratik Sinha चलाते हैं, उन्होंने एक बहुत ही सशक्त वीडियो बनाया जिसमें उन्होंने क्रमवार ढंग से यह बताया कि पिछले कुछ समय से बच्चा चोरी की जो अफवाहें आई हैं वे सब बेबुनियाद हैं। इस वीडियो को देखा जाना जरूरी है, इसको व्हाट्सएप पे प्रचारित और प्रसारित किया जाना जरूरी है, क्योंकि इससे पता चलता है कि बच्चा चोरी की अफवाह जो व्हाट्सएप पे फैलाई जा रही है वह कितना खूंखार है। उसका शिकार बन रही हैं महिलाएं, गरीब महिलाएं, उसका शिकार बन रहे हैं मानसिक रूप से विकलांग व्यक्ति, जिनको भीड़ घेर लेती है और जबरदस्ती उनसे बुलवाती है कि वो बच्चा चोर है। बाद में पुलिस प्रशासन, जिनसे Alt News ने बात की, वह बताते हैं कि इस तरह का कोई गैंग, कोई नेटवर्क नहीं काम कर रहा है। सवाल है, यह जो डर का राज इस देश में बनाया जा रहा है, जहां कभी गाय के नाम पर लिंचिंग होती है, कभी बच्चा चोरी की अफवाह के नाम पर लिंचिंग होती है, इसे हम कैसे रोक सकते हैं?
इस मामले में Alt News जो प्रयास कर रहा है वह निश्चित तौर पर ही दूसरे तरफ से किया जाना वाला ऐसा प्रयास है जिसे फैलाया जाना चाहिए और जिसे डर के खिलाफ खड़ा किया जाना चाहिए। दोस्तों, ज़रूरी है कि उदास मौसम के खिलाफ हम लड़ते रहें, सच के साथ खड़े रहें। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि हमारा और आपका साथ बना रहे। देखते रहिए Newsclick, देखिए और शेयर करिए खोज खबर, ताकि सच की आवाज़ बुलंद रहे और दमदार रहे। बस, शुक्रिया।